हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बना रहे हैं घुइयां के पत्तों की पकौड़ी दोस्तों। तो इसको हमने चने की दाल और बेसन की दाल से बनाया है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप लोग एक बार ज़रूर खाइए इसको। हो सकता है आपने इसको खाया भी हो। बहुत सारे लोग इसको बेसन से बनाते हैं, तो मैंने यहाँ पर चने की दाल और उड़द की दाल से बनाया है और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी रहता है दोस्तों। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। शाम के समय हम आ गए हैं अपनी छत के ऊपर, क्योंकि हमने कपड़े फैलाए थे और कपड़े हमारे सूख गए हैं। हमें बिल्कुल भी ध्यान नहीं था कि कपड़े उतारने भी हैं। अचानक से हमें याद आया तो हम ऊपर आए हुए हैं और देखिए अंधेरा हो गया है। तो यहाँ की जो वीडियो हमने शूट की है तो काफ़ी धुंधली है, क्योंकि हम आए हैं कपड़े उतारने और कपड़े हमारे अभी पूरी तरह से सूखे नहीं हैं, लेकिन हम उतार लेंगे इनको, क्योंकि ये खुले में फैले हुए हैं और बारिश हो जाएगी तो कपड़े हमारे भीग जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं ये हमारे छत से जो भी नज़ारा दिखाई दे रहा है हम वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं दोस्तों। बिल्कुल शाम का समय है तो हमने लाइट ऑन कर दिया है और ये सारे कपड़े उतार कर हम अभी जाएंगे तो नीचे फैलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर हम इसको ऐसे ही पड़े रहे रहने देंगे तो हमारे कपड़े सारे भीग जाएंगे अगर बारिश हो जाएगी तो। तो बरसात के मौसम में इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि खुले में अगर कपड़े हमने सुखाए हैं तो टाइम से नहीं उठाएंगे तो वो दोबारा फिर से गीले हो सकते हैं, क्योंकि बारिश किस टाइम होने लगी इसका कोई अंदाज़ा नहीं होता है। तो अभी हम जाएंगे नीचे, लाइट को हम ऑफ कर देंगे और नीचे चले जाएंगे। नीचे जाने के बाद हम अपने सारे कपड़े फैलाएंगे और Nagpanchami का भी त्यौहार आ रहा है तो हमें उसकी तैयारी भी करनी है। तो हम नीचे आ गए दोस्तों। तो यहाँ पर ये आयुष्मान और हमारी छोटी बिटिया गेम खेल रहे हैं दोनों, इनको बड़ा मज़ा आ रहा है। तो किसी ने इनको ये जो गिफ्ट है, इनके जो गेम है, इनको फ्री में दिया था, तो ये खेल रहे हैं। तो अब हम Nagpanchami की त्यौहार की भी तैयारी करेंगे, क्योंकि सुबह Nagpanchami है और उसमें भी हमको तैयारी करनी होती है दोस्तों। तो ये हमारी मम्मी लाई थी गेहूं और चने, क्योंकि मायके से ही त्योहारी आती है तो, तो उसमें गेहूं और चने आते हैं दोस्तों। तो ये Nagpanchami की त्योहारी मम्मी दे कर गई थी। तो अभी हमने इसको खोला है, अभी तक हमने देखा ही नहीं था कि मम्मी क्या लाई हैं। तो यहाँ हमने खोला है तो इसमें हमको चने और गेहूं मिले हैं। तो गेहूं और चने से घुघरी तैयार की जाती है दोस्तों। तो इसको अभी हम साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद इसको हम पानी में भिगो देंगे। तो देखिए गेहूं और चने बिल्कुल साफ़ हैं, बिल्कुल कूड़ा इसमें नहीं है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं। पहले हम इसको निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा चने हम नहीं लेंगे, ये थोड़े से चने 250 ग्राम के आसपास चने हम भिगो देंगे, क्योंकि बच्चे भी ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, लेकिन त्यौहार की वजह से ये सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, बनाना भी पड़ता है। तो गेहूं भी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि चने ज़्यादा बच्चे पसंद करते हैं, गेहूं बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। तो हम थोड़ा सा गेहूं डाल देंगे और इसको अच्छे से हम साफ़ कर लेंगे, एक बार देख लेंगे। वैसे इसमें कूड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसको साफ़ कर लेंगे। सावन के महीने में ये जो त्यौहार होता है बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये त्यौहार मेन बच्चों का ही होता है। हम लोग तो इसी तरह से इसको मनाते हैं। घुघरी बनाई जाती है हमारे यहाँ, गुड़िया बनाई जाती हैं जो कि बच्चे लेके जाते हैं, बेटियां लेके जाती हैं, और जो लड़के होते हैं वो गुड़िया को पीटते हैं। तो बहुत अच्छा लगता है इस त्यौहार में। सुबह सुबह नाग देवता की पूजा की जाती है, भगवान शिव के मंदिर जाया जाता है और वहाँ पे दूध चढ़ाया जाता है दोस्तों। तो देखिए हमने घुघरी भी अच्छे से भिगो दी है और अब हम जाने की तैयारी कर रहे हैं। मम्मी के घर अपने मायके जा रहे हैं, तो हम आयुष्मान को तैयार कर रहे हैं। आयुष्मान का बड़ा मन था जाने का, तो इसलिए अभी हम सुबह सुबह जाएंगे और दोपहर में हम वापस आ जाएंगे, क्योंकि घर में भी त्यौहार मनाना है और मम्मी बहुत ज़्यादा बुला गई थी, तो इसलिए उनका भी मन रखना है। तो हम तैयार हो रहे हैं। बड़ी बिटिया तो स्कूल चली गई हैं, छोटी बिटिया को लेकर जाएंगे, भैया को भी लेकर जाएंगे, तो हम तीनों लोग जाएंगे। हस्बैंड के साथ जा रहे हैं क्योंकि उनको ऑफिस भी जाना है, तो वो हमें छोड़ते हुए निकल जाएंगे ऑफिस। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना है, हमें पास में ही जाना है। पास में ही हमारा मायका है, तो हम पास में ही जाएंगे। और ये हमारी गाड़ी खड़ी हुई है, तो इसी से हम लोग जाएंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारे घर के सामने का जो गलियारा होता है, जिसको हम लोग गलियारा कहते हैं, रोड है, तो इसी रोड से हम लोग जाते हैं। यहाँ पीछे से ही हम लोग निकल जाते हैं, ये शॉर्टकट हमारा रास्ता पड़ता है। और मेन रोड से जाते हैं, थोड़ा सा लंबा पड़ता है। तो हम मम्मी के घर आ चुके हैं और ये हमारी देखो सौम्या है, छोटी बिटिया बैठी हुई है। तो मम्मी ने गर्मा गर्म कचौड़ी बनाई है, अभी वो बना ही रही हैं, इधर बच्चे खा रहे हैं। दो बहनें और भी हैं हमारी, तो वो अभी तक आई नहीं हैं, वो दोपहर तक या शाम तक आएंगी। ये मेरी छोटी बहन है, अभी इसकी शादी नहीं हुई है, तो ये भी मम्मी के साथ लगी हुई है, हेल्प करवा रही हैं मम्मी की। तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हुए हैं क्योंकि आज नाग पंचमी है, तो नाग पंचमी पे भी मम्मी नानी के घर आए हैं, तो इसलिए बहुत खुश हैं। और हम लोग घर आ गए हैं। तो देखो बड़ी बिटिया की छुट्टी हो गई है, तो ये इनकी बुआ हैं, तो ये तीनों लोग आपस में बातचीत कर रही हैं। और शाम को हम लोग घूमने भी गए हैं, डिनर कराने ले गए हैं बच्चों को। आज बच्चों का मन था बाहर खाना खाने का, तो बच्चों को बाहर खिलाने लाए हैं। आयुष्मान का भी बड़ा मन था और ये दोनों बिटिया भी बहुत जिद कर रही थी, तो मैंने सोचा चलो आज इनको बाहर भी घुमा देते हैं थोड़ा सा, और जो भी इनका मन होगा इनको खिला भी देंगे। तो किसी को चाउमीन पसंद है तो किसी को मोमोज़ पसंद है, सब अपनी अपनी पसंद का खाना यहाँ पर खा रहे हैं। तो बच्चों की इच्छा रखने के लिए हम भी आए हैं। हमारा बिल्कुल भी मन नहीं था आने का, लेकिन बच्चों की जिद करने पर हम भी आए हैं, हस्बैंड भी आए हैं और बच्चों को थोड़ा सा डिनर वगैरह कराएंगे, थोड़ा सा घुमा भी देंगे यहाँ पर।
हम बहुत दूर नहीं हैं, बिल्कुल अपने घर के पास में ही हैं। तो आज इनको हम घुमाने लाए हैं नागपंचमी के त्यौहार की वजह से। मैंने सोचा छोटा सा त्यौहार है तो बच्चों का भी मन अच्छा हो जाएगा, बच्चे खुश हो जाएंगे, क्योंकि बड़ी बिटिया नानी के घर भी नहीं जा पाई थी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। Thank you.